पीकरी हो चाहे सिंगू बॉटर हो सब पस सड़क फूद कर कॉंक्रीट ही दीवाले बना दी है उससे पहले काटे लगाए गए मतलब जो हमारी पार्लामेंट की सुरक्षा नहीं है उससे जादा जबर्दस सुरक्षा की गई है पाकिस्तान बोटर पर भी एसा नहीं है मैंने ने दो बोटर भी देखी लोगत वहां भी इसतरह कर नहीं ही तो यह क्या हमला करने आ तो क्या ये दुस्मन है देश के किसान मैं देश की इसलिए बात कर रहा हूं कि पंजाब हर्याना और पश्मी उत्तर पदेश तो दिल्ली के पास है यह यहां आ सकते हैं और इसलिए आए वरना नासिक से लेके लाखों की तादाद में लोग मुंबई गए पवार साथ ने और दच्छ भारत में कई जगे लाखों की संख्या में लोगों ने रहलियां की इन कानूनों के खिलाब प्रदर्सन किया अब हमारे किसान बैटे हुए हैं कई महीनों से तमाम किसान, किसानों की जान जा चुकी है सरदी की वज़े से, भूब की वज़े से, अन्य तमाम कारणों से लेकिन सरकार ऐसी निर्दई हो गई है ऐसी बेरहम हो गई है कि उसके उपर कोई इसरी नहीं हो रहा है कोई इसर नहीं हो रहा है आप ये बताईए कि अगर आप उनको डेड़ साल तक होल्ड करने के लिए रोकने के लिए राजी हो जाते हैं तो इसमें क्या दिक्कत है कि उन तीनों बिलों को बिगड़ो करके इस सेशन में रिपील की दिये उस एक्ट को और नए बिल ले आईए उनको स्टेंडिंग कमिटी को भेड़ दीजिए और उसके बाद नए बिल पास कर दीजिए अगर पहले भी आपने बिपक्षी मांग मान ली होती कि स्टेंडिंग कमिटी को भेड़ दी जाए तो ये संकत नहीं आता अब मैं देख रहा हूँ कि हमारे गाजी पूर बार्डर पर और टीकरी हो चाए सिंगू बार्डर हो सब पस सडक खूद कर कॉंक्रीट की दीवाले बना दी गई उससे पहले काटे लगाए गए मनद जो हमारी पार्लामेंट की सुरक्षा नहीं है उससे जादा जबर्डत सुरक्षा की गई पाकिस्तान बार्डर पर भी ऐसा नहीं है मैंने तो बार्डर भी देखी वहाँ भी इस तरह कर नहीं है तो ये क्या हमला करने आ रहे दिल्ली पर और बार बार हमारे राष्टपत के अबेभासर में भी इस बात की चर्चा करवा दी आपने राष्टपत को आप जानते हैं कि राष्टपत तो वही कहेंगे जो आप लिखेंगे उससे ने एक लाइन इधर कह सकते हैं ने एक लाइन उदर कह सकते हैं वो अगर अपने मन की बात कहना चाहें तब भी नहीं कह सकते अब किसान अपनी मन की बात कहना चाहता इसलिए आया क्योंकि वो अगर टेली विजन और रेडियो पर उसकी बात आ नहीं सकती इसलिए बैठा इसलिए है कि वो अपनी मन की बात आपको सुनाने आया है आप तो अपनी बात सुना देते हैं सब कोई देखकर नहीं तो जब और प्रस्ण उठता ये है कि आया क्यों है मेरा ये सवाल है कि आप कहते हैं किसानों के लिए कानून लाए किसानों के लिए कानून लाए और किसान कहते हैं हमारे लिए कानून ठीक नहीं जब उनके लिए ठीक नहीं जिनके लिए लाए हो ता आप क्यों जबरदस्ती उनके उब लाद रहे हो का नहीं वो कह रहे हैं कि हमारे लिए नुकसान दाय का आप कह रहे हैं माप के लिए लाए अब देखिए जो MSP की बात चलती है ये ordinances आ गए ते पहले ही जून में और बाद में बिदेख आए जब सत्र चला तब मैं आपको दाहन देना चाहता हूँ कि इस्तिती कितनी खराब हो गई लास्ट येर जब ये अध्यादेश नहीं आया था उससे पहले हमारे हम मक्का का भाव था 22 रुपया कुंटल 22 सो रुपया कुंटल और इस बार जब ये अध्यादेश आपने लाओ कर दिया उसके बाद मेरा तमाम जमीन खाली पड़ी रहती थी धान उसके बाद आलू गया हूँ ये सब करते रहते तो लड़के करते थे नों ने कहा सब मक्का 22 सो रुपया कुंटल बिक रही है अब की मक्का कर दीजिए मक्का की तो 11 सो रुपया कुंटल 11 सो रुपया कुंटल और आपकी MSP है सर MSP है हाइब्रिड की 2660 रुपया और समान मक्का की 1860 रुपया तब हमारी मक्का मेरी कोसिच करने के बाद भी प्रसासन ने कहा कि हम नहीं खरीद पाएं दलालों की तो खरीद लेंगे लेकिन आम लोगों को ग्यार आपके बहार में तो इससे भी जादा खराब पता कर दिया कि मक्का क्या अशाब बिकी वह मंड़ी ले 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 तो म्यश्पी के मिलने का कोई सवाल नहीं है इसलिए नहीं कि आपने कहीं इस कानून में यह नहीं लिखा कि मंडیयों के अलावा जो प्राइबिट मंड़ीयां बनेंगी और प्राइबिट बनेंगी बनेंगी क्या हमें लगता है इन लोगों को कई साल पहले पता था बड़े लोगों को ये ऐसे कानून आएंगे आपके मद्रप्रदेश में कई जगे एक बड़े ब्यापारी ने जिसका नाम रोज लोज देते मैं नहीं लेना चाहता हूँ लेकिन कई करोर टन चाबल और गेहूं भरने के लिए रखने के लिए गोदाओं में बना ली चार साल सा बना नहीं थी दिखवज़ाई सिंग जी माननी दिखवज़ाई सिंग जी अच्छी तरह जानते हैं अब जब उनके बगल में जो मन्डिया होनी हमारी राज़ की मन्डिया बेच चल जाएंगी क्या उन्हें कैसे मालूम था भई कि ये कानून आने बाले जो चार साल सा बना रहे था आप देख आई ये जाके अगर मैं गलत कह रहा हूँ बनाई मन्डिय की नहीं बनाई और किनकी हैं वो मन्डिया जिनके हवाई अड़े हैं कुछ दिनों बाद जिनकी रेलें भी हो जाएंगी जिनके अब लखनव हम गए तो बहुत चौदी चरंसिंग हवाई अड़ा है लेकिन नाम लिखा हुआ है अड़ानी लिखा है हर जग बार जाएए अगर दस मिनट गारी खड़े करेंगे तो इतना रुपया और दस मिनट से जादा हो गया तो इतना रुपया आपको अगर कोई छोड़ने आया बी-आई-पी हैं उनके साथ आपके साथ गारी चली आई थोड़ा साथ हवाई जाल लेट है और आप से नमस्ते क करने के लिए खड़े बात करने के लिए रह गए तब तक पतातलाकारी के पैसा बड़ेगा भी लेख वहत बुरा हाल रहत है तो बही इस्तितिए इसमें है कि किसान क्यों परिसान किसान जानता है बहुत अच्छी तरीके से सबसे बहतर मंडियां काम करती हैं पंजाब और ह जानता है कि जब ये मंडियां बेकार हो जाएंगी तो मनमाने तरीके से यह जो बड़े उद्धिवगपती हैं जिनकी मंडियां बनेंगी निजी बेक किसानों को कहेंगी कम इस भाव पह लेंगे देना हो तो ना देना होते रखो अपने घार उब गरीव होता है आदमी किसान किसान को जब फसल होती है तब वो उस पैसे इसे अपने बच्चों के लिए कपड़े लेता है लड़के लड़कियों की साधी हो तो उसका इंतिजाम करता है पढ़ाई के लिए पैसा की बिवस्ता करता है तो मजबूरी उसे फिर सस्तिम बेचना पड़ता है और यह भय है और भय बास्तविक है दूसरे यह कि जो एक इसमें दूसरा बिल है कॉंटेक्ट फार्मिंग का कॉंटेक्ट फार्मिंग में इतनी बड़ी धोका धरी हम लोग पहले ही संदे था अब आप देखिए 36 गल के लोग है यह हमारे पास सामने रख़ा है उगा पेपर कटेंग 36 गर के 7 जिलों के किसानों के साथ कॉंट्रेक्ट फार्मिंग में दोका धरी एसपी से सिखा है तो हजारों करोर रुपए के हो गया है दोका धरी पैसे ही नहीं दिया ले लिया पैसा नहीं दिया और कुछ जगह कहा कि हम ये बीज दे रहे हैं आपको पैदा कीजिए 2600 रुपया लेंग खरी देंगे और पैदावार इतनी जाद होगी पैदावार आदी भी नहीं होई आप कह रहे हैं कि 800 रुपया खरीदेंगों नहीं नहीं खरीदें आप क्या कैसे कर लेंगे आपने कहीं इस बिल में ये विवस्ता नहीं की कि चाहे राज्ज की मंडी में खरीदा जाए चाहे कोई individual खरीदे चाहे कोई और private मंडी वाला खरीदे इस MSP से कम लागत पर कम कीमत पर कोई नहीं खरीदेगा ये guarantee अगर एक line लिख दे जाते तब भी लोगों को भरोसा रहता कि इसमें हमारी MSP बची रहेगी अब केवल का ऐसे ही कहते रहोगे के MSP नहीं जाएगी कहां आपने guarantee की भाई जो बड़े-बड़े खरीदेंगे लोग और contact फारेमन का एक मालूम क्या order है एक डर यह है कि वो छोटे-छोटे जैसे तीन एकर से कम किसान हंद्रस्तान में लगवाग पचासी परसेंट है वो contact लेंगे तो पता चला कि 500 एकल दे जाएं पूरे दो चार गाउं की जमीन ले ली contact अभी तो हम लोग देते हैं कि मालों बटाई पोई ले लेता तो एक फसल के लिए देते हैं दो फसल के लिए दो साल के दे उससे जाद नहीं देते हैं कि कई कब जान कल ले यह लेंगे 25-25 साल के लिए तो जो लोगों को भाय है कि हम बेघर हो जाएंगे बेजमीनी हो जाएंगे तो क्या गरत दर है उनके मन में यह सई है तो यह जो लोगों को के मन में भय है इसलिए उसको बदूर करने के लिए इन बिल को बापस लेने के लावा कोई रास्ता नहीं तीसरी बात यह है कि आपने जो एक बिवस्था और कर दी है आखिर कुछ एक्षण ऐसे होते हैं जिससे लोगों के मन में संदे जो पैदा होता है वो कनफर्म होता चला जाता है आपने विवस्था यह कर दी कि यह यह जिनसे जो मेन है जैसे चावल है दान है गेंव है आलू है और कुछ तिलहन है दलहन है यह एसेंसियल कुमोडिटी के अंतरगत नहीं आएंगे तो यह खुली होडिंग की छूट किसके लिए दी गई भई गुलाम नभी आजा तो कहीं भाद नहीं देंगे जमीन खरीद के कौन खरीदेगा कौन होडिंग करेगा यह बड़ी-बड़ी मंडियां बन नहीं है वो किस लिए बन नहीं है जो बड़े-बड़े गोदा में सौरी बड़े पेवाने पर गोदा में बनाई जा रही है वो किस लिए बनाई जा रही है इसी होडिंग के लिए किसको होडिंग कर लें और उसके बाद जब किसान के पास और व्यक्ति के पास नहो तब जितना चाहे उस रेट पर उसको बेजे क्या नियंतन है आपका सिर्फ उसमें ये लिखा कि युद्ध की इस्तिती में या कोई और महमारी हो उस इस्तिती में आप उनको ले सकते हैं अन्यता उन्हें छू नहीं सकते चाहे जंता भूकी मरती रहे लेकिन गोदां में भरी रहेंगी जब अकाल पढ़ा था एक बार बंगाल में तो लाकों टन नीचे गोदां में भरा था और हजारों आदमी उपर मर गया था ये कहीं पढ़ा था मैं मरे थे लोग तो इसलिए ये जो संदे़ लोगों के मन में है ये अनावसक नहीं है और आपने आरोप लगा दिया कि बिपक्ष ने किसानों को गुमरा कर दिया हर चीज में राजनीत करने की आवसकता नहीं है जो सूरज के रोशनी की तरह साफ चीज हो उसको लिए भी ये कहो कि ये तो भई ऐसा नहीं ऐसा है तो कौन मान लेगा उसको आपने कहा कि किसानों ने गुमरा कर दिया और एक चीज नहीं हर चीज में आपने कल देखा होगा बाद में अधिकारियों को बैक फुट पर जाना पड़ा कि दिल्ली में साधरा पुलिस ने इस्टील की लाथिया मंगाई इस्टील की लाथिया जब वो कुछ चैनलों ने दिखा दी तो अधिकारियों ने सपस्टीकर दिया कि हमें नहीं मालुम था कुछ लोकल अधिकारियों ने मुना दी थी बादमन को बिड्डो कर लिया गया किसानों के लिए स्टील की लाठियां कभी दुस्मनों के लिए बॉर्डर पे स्टील की नहीं जरूरत बड़ी लाठी की जरूरत लेके नहां स्टील की लाठी मंगा ली तो क्या ये दुस्मन है जो देश को खिलाते हैं पंजाब का एक सांदार इतिहास है अतीत है अतीत है अ लेकिन एक इस्तिती ऐसी थी जिसमें देश के बड़े हिस्से को खिलाने पिलाने का काम पंजाब करता था। देश की सीमाओं पर बड़े पहमाने का उनके घरों से जाने बारे लगे हैं। लोग हैं बॉर्डर पर जो सीमाओं की रख्षा करते हैं देश में जाओं dollars को बनाई रखने का काम करते हैं बे जवान भी नहीं किसानों के परिवारों से आते हैं ये उन परिवारों से नहीं आते हैं जो जिनके लिए आप लोग काम कर रहे हैं आपको काम करना चाहिए इनके लिए आप कर रहे हैं उनके लिए जिनके आसपास का जिनके रिष्टा रिष्टेदार और खानान कोई सेना में जाही नहीं सकता है नहीं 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 देख गाइज बनके सामने गोली चला दी जाए तो गिर पड़ेंगा लेकिं देश का धन सारा एक खटा कर लें और उनकी मंदद हो रही है भाई ये ये क्या दिक्त है कि किसान कह रहे हैं कि बापस कर लिए इसमें प्रतिस्था का प्रस्न कहा अगर हम कहते अगर विपक्ष कहता पॉलिटिकल पार्टी कहती ही का विड्रो कर लीजिए आप मत करो एक किसान किसी राजनेतिक दल का नहीं है किसी राजनेतिक दल से प्रेरित नहीं है बलकि जो लोग बैठे हुए उन्होंने कहा है कोई राजनेतिक दल का ब्यक्त हमारे मंच से भासन नहीं कर सकता है बैठ सकता है नीचे लेकिन मंच पर नहीं जा सकता है कहा है कि नहीं कहा है तो उसमें आपकी क्या प्रतिष्ठा गिरी जा रही है जब गुलाम नभी साब बता रहे थे जो उन्होंने उदार तीन दिये वो सौ फीस्दी सत्य और तथ्यात्मक है जब अंग्रेज किसानों की बात को मान सकता है और कानून को बापस ले सकता है तो क्या आप अंग्रेजों से खराब है आपको क्या दिकत है समाय होगे जी हो गया ओलेड़ी दो मिनिट तीर मिनिट अदिख होगे आदा मिनिट में खनम किये दे रहा हूँ सर एक तो मैं अपनी बात खतम करने से पहली यह कहना चाहता हूँ किस आपात इस इस पैंडेमिक में भी अकेले खेती ही ऐसी थी जिसने जीडीपी को रोके रखा कुछ है हमारी खेती की का योगदान 20% है 14% से बढ़के 20% हो गया कि उनको और जीडीपी डाउन हो गई थी लेकिन खेती ने आपकी इज़त रखने की काम किया लोग देश को बचाने का काम किया और दूसरे ये कि जो लोग मरे हैं मैं सरकार से ये मांग करता हूँ को उनके सानों के उनके परिवारों को कम से कम 20-20 लाख रुपए का मापजा दिया जाए और उनके बच्चों को कहीं कहीं राज सरकारों से कहके या किन सरकार में उनको एक आत्ब बच्चे को जो मरे हैं उनको सरकारी नो करी दी जाए और हमारे गुरू अधै प्रताप सीन एक बार लिखाता इसी पर कि खेत में मेहनत तुमने की तुम्हीं को तंगी का डर हो तुम्हारे घर में दिया जले रोसनी और कहीं पर हो उठो ये नील कंट तीसरे नेत्र की याद दिलाता हूँ तुम्हें आवाज लगाता हूँ और झाबाज देना चाहता हूँ को एक हो सारे देश के इने तो अभी ये घवंड है कि हम बाहर समगा ले तुम्हन हम बाहर समगा लें हाँ ये यह कर सकते हैं लिकिन कितने दिनों तक कर सकते है ऐसा नहीं है कि किसान जिस दिन विद्रोह पर आएगा तो बड़े-बड़े लोग सत्ता में नहीं रहते हैं ये किसी को घमन नहीं रहना चाहिए का हमेशा सत्ता में बने रहें इसलिए लोगों की बात सुनिए लोगतंत्र है देश की बड़ी आबादी वो है बैठे हुए लोग उनको मनाईए बे आपको मना रहें ये ये समझ ये एहसान कर रहें आप पर आप उनसे कहिए आप जाईए हम ये विद्रो करेंगे बिल और नए बिल लाएंगे जिसमें उनसे भी पूछा जाएगा उनके संगठनों से पूछा जाएगा और उसके हिसाब से संसोधित कानून लाए जाएंगे बहुत बहुत धन्यवाद धन्यवाद